दोस्तों स्क्रीन पर आपको जो एक सुन्दर से घड़ी दिखाए दे रहे हैं आज हम ऐसी घड़ी पेंट ब्रश में ड्रॉ करने वाले हैं और आप ध्यान से देखिए एक से बारा तक के जो अंकर हैं वो सारे बिल्कुल बराबर डिस्टेंस पर हैं और इसके लिए हमें क्य क्या तरकिप इस्तेमाल करना है आज हम इस वीडियो में सिखेंगे ठीके तो चलते हैं पेंट ब्रश पे तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो सब से पहले हम पेंट ब्रश ओपर कर लेते हैं यह रहा पेंट ब्रश अब घड़ी में एक से बारा तक के जितने अंक हैं वे एक बराबर दूरी पर होते हैं मतलब जैसे एक गोला 360 डिगरी का होता है और घड़ी में 12 अंकों को 360 के साब से हमें डिवाइट करना है तो 360 में 12 का भाग देने पर क्या आता है 30 तो हम चलकर देख लेते हैं एक बार कैल्कुलेटर में यह कैल्कुलेटर हमने लिया 306 को हमने 12 से भागित किया और बराबर तो 30 आता है मतलब की मतलब यह है कि घड़ी में 1 से 12 तक के सारे आंक के एक दूसरी से 30 डिगरी की दूरी पर होते हैं ठीक है तो हमें यहाँ पर सारे आंकों को 30 डिगरी पर लाने के लिए एक आइडिया लगाने की जरुद चलते हैं एक लाइन मैंने सेलेक की और शिर्ट के साथ ड्रॉ करेंगे तो बिलकुल सीधी लाइन बनेगी ठीक है इस लाइन को मैं 30 डिगरी पर घुमाना जा रहा हूं तो चलते हैं रिसाइज और होरिसर्टल इसे 30 डिगरी पर मुझे घुमा देना है तो 30 करके ओके ठीक है तो यह हमारी लाइन 30 डिगरी पर घुम चुकी है अब इसकी एक में कॉपी करना चाहरा हूं सेलेक्ट टूल लिया सेलेक्ट किया जितने की जरुत है राइट क्लिक कॉपी राइट अब इससे में आपोस्ट डिरेक्शन में घुमाना चाहरा हूं तो रूटेट में चलाकर हम ले लेता है फ्लिप होरिजॉंट ये इसे सही जगा पर अरेज कर लीजी है अब शिक के साथ एक लाइन और मुझे ट्रॉ करना है तो मैंने लाइन सलेक्ट की और शिक के साथ ड्र एक लाइन और ड्रो करना है, shift के साथ अपने फिर से ट्रो की, ठीके इसे भी keyboard के साहटा से आपको सही ज़कपर अरेंज करेना है, अब बिना shift के एक लाइन ड्रो करेंगे, ठीके इसे भी 4 arrow की का यूज करके, बिल्कुल बीच ओ बीच आरेंज करना है, ठीके, फिर से एक तो यह हमने लाइने ट्रॉ कर ली है अब इनको गिनी है कितनी है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस ग्यारा और बारा मतलब बेडी के बारा अंकाब आ सकते हैं अब एक शेप ड्रॉ करते हैं शेप के साथ हम अगर ड्रॉ करेंगे तो बिल्कुल गोल शेप बनेग अब मैं अलग अलग दिखाने के लिए एक कलर चेंज करके आपको दिखा रहा हूं ठीके यह देखिए अब मैं बलैक कलर ले रहा हूं और बलैक मैंने फ्यल कर दिया तो यह देखिए रैट कलर में लाइग हो गई है ठीके वाइड कलर ले कर हम फिर से fill कर देते हैं अब मुझे छोटे-छोटे circle बनाना है जिन में एक से बारा तक के digits को मैं रख सकूँ तो इसके लिए हम चलते हैं फिर से एक oval ले ले लेते हैं select किया और मैं color चाहता हूँ blue select करके shape आपको draw करना है shape के साथ बिल्कुल gold shape बनेगा मैं blue की बज़ाय ले लेता हूँ dark blue तो इसको थोड़ा साथ हम dark करते हैं और ok ठीक है यह हो चुका है अब इसमें color feel कर देता है ठीक है यह हो गया अब same to same मुझे और 11 चाहिए तो select tool लिया और select किया जितने की आवश्कता हो सिर्फ उतना ही करें उससे ज्यादा या कम नहीं होना चाहिए ठीक है तो यह select किया right click पर मिलेगा copy right click पर मिलेगा best ठीक है तो यह अपने second को भी arrange कर दिया चार arrow key है keyboard पे इनका यूज़ करके फिल्कुल लाइन के विचो 20 दिखना चाहिए control V से भी हम best कर सकते हैं हमने फिर से किया control V सही जगापर इसे भी arrange कर लिया है चार arrow key का यूज़ करेंगे फिर से control plus V इसको भी arrange कर लिए फिर से control plus V यह हो गया control plus V यह आ गया एक और ठीक है इसे की keyboard से सही जगापर arrange कर लेते हैं फिर से control plus V यह हो गया control plus V control plus V और यह भी सही जगापर आ चुका है फिर से control plus V control plus V और इसे भी सही जगापर arrange करेंगे control plus V चीक है तो यह हमने 12 circle बना दिये हैं जिनमें 12 digits आएंगे अब हम control plus स्क्रोल करेंगे इसको थोड़ा सा जूम करते हैं और पीचो बीच मैं एक shape और बनाना चाहूंगा तो हमने shape sheet के साथ यहां पर ड्रॉव किया जी देखिए बिल्कुल कोल है और इसमें भी color होना चाहिए blue ठीक है अब इसको control स्क्रोड करके फिर से थोड़ा सा चोटा कर लेते हैं zoom out अब मैं यह जो line हैं इनको हटाना चाहरा हूं fill with color tool हमारे पास है active हमने white color select किया और इन shapes को पर click करके इन सारे shapes को हटा दिया सारी line हो को हमने हटा दिया ठीक है अब इन circles में digits मुझे बनाना है ठीक है तो text select करते हैं और काम करने में मुझे आसानी हो इसलिए control plus scroll में कर लेता हूं ठीक है तो यह सबसे उपर हमारे सामने है क्लिक किया इस में होना चाहिए 12 ठीक है color हम white ही चाहते हैं और font का size थोड़ा सा छोटा करने की जरूत है तो 20 ले लेते हैं 18 ले लेते हैं ठीक है यह हो गया और इसको आप सही जगह पर arrange करिए ठीक है यह हो चुका है यह 12 यहां पर चाहिए 1 इसे भी सही जगह पर arrange करिए ठीक है यह एक हुआ यहां पर 2 इसे भी सही जगह पर arrange करिए यहां पर 3 इसे जाते हैं अगला है चार यहां पर आएगा पांच आएगा यहां पर चाहिए और यहां पर चाहिए आट यहां पर नौप कि दस और ग्यारा ठीक है यह हो चुके हैं 12 डिजिट्स अब एक सर्कल हम बनाना चाहेंगे इसके चार और एक शेप ड्रॉ करते हैं एक सर्कल तो हमने लिया अवल और शेप के साथ इसे ड्रॉ कर लिया ठीक है अब इससे सही जिग पर आपको अरेंज करना है साइज में चाहता हूं उसका थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए ठीक है और इससे चार एरो की से सही जिग पर अरेंज करना है ठीक है इसका कलर भी मैं चाहता हूं ब्ल्यू सेलेक्ट किया टील लिया और यह ब्लू कर लिया एओ अब हमगडे के काटे बनाना है सबसे पहले घंटे का काटा उसके बाद मिनेट हो और सेक्नों अन अप मनाएंगे तोپर गंटे का का बनाने के लिए हमने हमने select किया polygon और एक shape ड्रॉब करना है size पेले ही हम बतला कर लेते हैं थोड़ा सा हुआ है यह हमने a cloud की और यहां पर हमने कर दिया क्लिक तो यह line connect हो गई और इस हिस्थे पर इस कोने पर हम क्लिक करेंगे तो यहां पर भी हो जाएगी ठीक है पॉलिगर की विश्यस्ता यह है कि जहां पर हम क्लिक करते हैं तो पहले कहां तक हमने ड्रॉ किया था वहां से यहां तक में यह कनेक हो जाती है अब एक शेप और जाहिए बिल्कुल ऐसी ही तो सेलेक्ट टूल लिया सेलेक्ट किया और राइट क्लिक पर कॉपी राइट क्लिक पर मिलेगा पैस्ट ठीक है इसे हम रोटेट करने चलते हैं फ्लीप होरिजंटल और इन दोनों को बिल्कुल पास में रखना है ठीक है अब कलर कीड़ा टाला फ्ल्क करते हैं कि अब सि टिकें यह होगा यह तो घंटें के लिए हो गया है साइस का थोड़ा सा च्छोटा होना चाहिए तो शल्क्ट bead लेकर के हमसे तो छोड़ा चोड़ा करें हैí सब्सक्त करके पुरा सृत तो यह सौटा सा च्छोटा पर लिए सही जहगर इससे arrange करें दो की चाहँ है से grand एक काफ़ाल करते हैं को आ पी राइट क्लिक पैस्ट करने पर या लिया ही इसे से रोटेट करते हैं cheese करते हैं तो दिखे कि इसके लंबाई सब्सक्राइब तो और इसा बोड़े से जादा होना चाहिए है ठीकल यह हो गया अब सेकेंड के लिए एक द्रॉल भारिक से लाइन ब्रो करना है ठीक है यह हो गया ठीक है तो यह घड़ी हो गई है अब इसके बेक्ग्राउंड में हम कोई कलर फील करना चाहरा है तो फील विद कलर टूल लिया और बेक्ग्राउंड में कौन सा कलर अच्छा लगेगा और कोई कलर सेलिक करे करिए ऐह ये यह लोगंगता ज्यादा बैस लग रहा थीक है तुझ यह हमारी फाइल तैयार होगी है अब इसे सेड़ करते हैं तो Ctrl qg फ्रमेट में सेरो ज़ Country है वास के सरा है अलाग लग या में से लिए celebrations कर सकते है तो भिलाद हम इसे jpg में सेर चाहए है तो तो मिए जेकिज़ कर लिया है और हम हमें कमट्रेब कर लिजिए ताकि फ्यूचर में आपको इस तरह के एडवांस कुछ वीडियो मिलते रहें नए-एडियास के साथ में और बेल आइकन को एक्टिव जरूर कर लें ताकि जैसे कोई वीडियो आता है तो आपको नोटिफिकेशन पुरंद मिल जाए ठाने बाद